जैसे देखे यहां पर कुछ कोशन जो होते हैं घडी में कंडीशन बेस्ट आते हैं जिसमें बताया जाता है कि आवर और मिनट के हैंड जो हैं आणा कब एक दूसरे के एक साथ में होंगे मतलब तो उस सामय में जो कंडीशन के रूपने हम यूज करेंगे वह हम जीरो मिनट करते हैं जब कभी कॉशन आयागा गाड़ी का जो मिनट और मिनट का सुझे का कब स्टेट होगा तो अग्र की बात क्या है तो एक साथ टीगरी होता है जब हमें क्या है कर दिशन मुन को लेना है इसलिए कप दिशन को हम थार्टी मिनट रखेंगे क्या होता है जो घंटा का का है और मिन्ट का हभआ स्ट्रेट हो जाएगा और पर परंडिकुलर के केस में जब कंडीशन के रुप में हम क्या लेंगे चैनल के लिए जो मिनट का सुय और गंटे का सुय है 15 क्या होना चाहिए ऊस्टस के कोश्यन कर दिएर अब करेंगे तो जब यूज करेंगे तो आप कंडिशन से रिलेटेट कोशन समझ में भी आ जाएंगे ठीक है एक बेसिक इंफॉर्मेशन है जो आप अपने पास इसक्रिंशॉट लेकर के सेव कर लीजिए जैसे कोशन मैं लिख दिया हूँ तिक है आपके स्क्रिंश पर सो कर रहा होगा इसमें जो पूछा गया कोशन में वह क्या है देखिए दस और 11 बजे के बीच घड़ी की दोनों सुईयां कब आपस से मिलेंगे तो आपस से मिलेंगे तो हम अभी कंडिशन से रिलेटेट जी इ कब यह जो सुईयां है आपस में मिलेंगे तो यहां पर सुईयां आपस मिलेंगे इसका मतलब है कि उनके बीच जो कौन होगा वह 0 degree होगा और उनके भी जो minute का gap होगा वह भी 0 minute होगा इसका मतलब जो एक साथ मिलेंगी वह उसके लिए condition क्या है जीरो मिनट यूज किया जाएगा ठीक है लेकिन जीरो मिनट तो कंडीशन हमें यूज कर लिया टिक कै लेकिन आप इस कोशन को सॉल्प करने के लिए जो पार्टि प्लग फॉर्मूला होता है है उसको भी हमें या लिंक रांश को देखिए और सभीत्र रगे कोशन जो है इ नेट गेन या मूब बोलेंगे अब प्रश्म उठता है ना कि नेट गेन और मूब को हम कैसे फाइंड करें तो उसके लिए मैं फार्मूला भी यहां पर राइड डाउन कर दे रहा हूं नेट गेन और मूब के लिए अना एक्चुवल गेन या एक्चुवल मूब माइनस जो कंडीशन है उसको यूज करते हैं तो यहां पर एक्चुवल मूब कैसे फाइंड करें तो यहां पर देख रहे हैं कि 10 और 11 बजे के बीच तो पहला जो वालू हुआ 10 है ना तो 10 में क्या तो हमेटाइकुल मूब क क्या करते हैं यहांपे 10 और 11 वालू कंडीशन जिरो होतास तो 0 यूज कर लिए तो तय Exact 50-0 इसका मतलब क्या हो रहा है 50 हो रहा है ठीक है यहां पर हम जो net gain का value लेंगे वह 50 लेंगे 12 by 11 into 50 50 का unit बोला जो क्या है minute है क्योंकि हम जो conditionally minute में लिया है न और actual move है वही क्या है minute में 10 into 5 के तो भी minute में ही आया ठीक है तो मेरा कितना हो गया 50 50 जो हो गया यह मेरा net gain हो गया तो इससे हम जो calculate करेंगे तो कितना आ रहा है 600 by 11 तो 11 5 जा 55 फिर 5 बचा 11 4 जा 44 ठीक है 44 हो गया तो फिर कितना remainder बचा 6 बचेगा 44 को हम जब 50 माइनस करें तो कितना बचेगा चे बचेगा मतलब 54 पुनांग 6 बचे 11 मिनट जो होगा इसका मतलब कि 10 बजे के बाद चवणपुनांग 6 बचेगारा मिनट जब घो जाएगा तो यह जो दोनों सुईयां हैं कौन कौन वह एक साथ हो जाएंगी तो मेरा जो पूछ रहा है कितने बच आपस मिलेंगी तो दस में क्या करना है यह वाला को अटैज कर देना है बतोब 10 बज के चौन पुनां चौन पुनां छे बटे गारा मिनट पे घड़ी की सुई यह एक साथ हो जाएंगे ठीक है आप कंडिशन पेस्ट में दूसरा कोशन भी आपके स्कृन कर लिक रामटी है उसके बाद उसको भी आप लोग बनाने का प्रयास कीजिए उसी अधार करके रखिए तो आपको कंफिडेंस आजाए कि हां सर एक पर बता है मैंने कैच कर लिया कि नेक्स्ट कोशन आप देख रहा है जो मैं इस ब्लैक बड़ पर लिग दिया हूं अब इसक्रिन पर शो कर रहा होगा ठीक है इसको पढ़िए ठीक है इसको समाज करके इसको मुझे अन सब्सक्राइब उसक्राथ कि प्रयास करने चाहता हूँ तिक कैस मुझे बताते horribly हो रही है कि आने वाले जो नए साल है उसमें मैं कोशिस करूंगा कि मैं डेली वेसिस पर एक दो दिन के अंतराल पर करेंट अफ्यर्स का भी वीडियो लाऊंगा जो आपको कंप्रेटर्ब एक्जाम के लिए जो हैं वहोती लाबकारियों उपयोगी होंगे तो आप लोग को तो खुशी होई होगी आप अब क्या है कि नए साल का इंजार कीजिए और नए साल में मैं एक पुश्कवरी आप लोग को जो है अपने चैनल के माध्यम से दूंगा जैसे इस कोशन को देखे क्या है एक आरो और बारा बजे के बीच घड़ी की सुईयां किसी समय प्रसपर 180 डिरी का कुन बनाती है बत माली आपका क्या है घड़ी है तो कब 180 डिरी का कौन बनाएंगी तो इसके लिए जो कंडिशन हम पीछे जो बताया थे तिक है उसमें 180 का कंडिशन क्या हुआ ऐसे आप लाइन भी खीचे तो इससे आप देख सकते हो कि मिनात जो होगा 180 डिरी में और गैपिंग कितना होगा 30 मिन का होगा ठीक है ना इसलिए क्या हम इसटे इस के स्केस में कंडिशन के रूप में हम सी का वैलू क्या यूज करेंगे हम 30 जो थे तो इस तरह से इसका वैलू कार्ये करेंगे इसका एक्ट्वल एंसर कितना होगा वह 12 by 11 इंटू एना नेट गिन तो नेट किम किया से फाइंड करते थे जहां 11 देख रहें हैं पहली भालू है तो 11 Friday, 55 हो गया किया क्या करना है 13 करना है माइनस कितना है थर्टी ठीक है तो कितना आ रहा है वालू देखिए 12 by 11 into 15 होगे यहाँ पे 25 होगा 25 अब इसको मल्टिप्लाइ करके तो कितना हैगा 25 into 12 300 by 11 अब इसको कैल्फरेट कीजिए कितना आ रहा है पूनांग भैलू 11 22 जो रिमेंडर बचावा कितना बचावा 80 होगे है फिर क्या आ जाएगा 11 70 77 इसका मतल सेफ जो बचावा कितना है 3 by 11 होगे हम ठीक है मतलब जो यह फाइली जो आया फाइल हो किया है यह मिनट आ गया 27 कुनांग 3 बट 11 मिनट तो यहां पे आप उप्सान में देख सकते हैं कि है ना कि 11 में अगर हम 27 कुनांग 3 बट 11 मिनट अगर आगे बढ़ेंगे तो उप्सान कौन आएगा और यह हो जाएगा तो देखे कितना कोशन सॉल्व करना ही जी है अगर आप इस तरह के कोशन का जो कंडिशन को आप समझ जाएगा तो पॉशन सॉल्व करना इस फॉर्मूला बेस्ट पर कितना आसान यह जो वैल्यू देगा वो बताया कि हां कितने मिनट बात जो है ना पा पार्टिक्लर मिनट एंसर देगा क्या देगा यह पार्टिकलर मिनट देगा तो अई हम यह आप लिगे 300 पर 11 क्या हो गया यह मिनट हो गया अब नेक्स्ट कोशन आप स्क्रीन पर लिखते हैं जैसे कोशन को आप देख रहे हैं कोशन क्या बोल रहा है पढ़ लीजे तीन और चार बजे के बीच किस समय घड़ी की मिनट वाली सुई घंटे वाली सुई से दस मिनट आगे है तो यहां पे देखें यह भी कैसा लग रहा है कंडिशन वाले कोशन था क्योंकि हमां सुई तो जो घंटे की सुई है और मिनट की सुई है उसके बीच बोल देगा कि क्या है इतने मिनट का गैप है यहतो आगे बोलेगा या पीछे बोलेगा, जब भी पंद्रा या 15 च्छोटा कोई भी मिंट होगा, तो समझ चैक है ना, उसका जो होता है दो एंसर हो सकता है। तो दो तरीके से calculate करेंगे, लेकिन यहां पर जो आएगा answer, दो में से कोई एक ही दिया हुआ रहेगा या दोनों भी हो सकता है, लेकिन यहां पर option जो है, A, B, C और D अलग हैं, अलग-अलग हैं और कहीं D option में ऐसा नहीं है कि A और B दोनों होगा, इसका मतलब है कोई एक case होग तो आप दोनों से आपको try करना है, तो पहले क्या होता है कि यहां पर question को आप देख रहें कि ध्यान से पड़ रहें कि क्यों इसका answer एक ही है, तो कि इस समय घड़ी वाली स्वी घंटे वाली स्वी से 10 मिनट आगे है, अना, मतलब कह रहा है कि पहले क्या है कि घड़ी का जो पीछे हो गई और मिनट वाली स्वी आगे हो गई, लेकिन इसका case हम दो इसलिए बोले कि हो सकता है कि मिनट वाली स्वी क्या है, कहीं दूसरे question हम बोला है कि 10 मिनट पीछे है, तो मिनट वाली स्वी यहां 10 मिनट पीछे मतलब ऐसे दीख लाना पड़ेगा, समझ गया ना, इसका मतलब इसका दो case बनता है, लेकिन question यहां बोल रहा है आगे वाला case, तो आगे वाला case के उन्थार ही हम question को इसमें हम solve करेंगे, ठीक है, तो यहां जो है बोला कि 10 मिनट का gap है, तो इसके लिए जो formula भी बताया थे, कि 12 by 11 into net gain, तो net gain कैसे निकालेंगे, actual move, actual move minus का condition, तो इसमें करके, यहां पर condition को क्या करेंगे हम, add कर देंगे, अगर आगे तब पीछे बोलता है, तो minus 10 करते है, ठीक है, लेकिन यहां पर क्या बोल रहा है हमको, आगे बढ़ने के लिए बोल रहा है, इसका 10 को हम इसमें add कर दिए, तो कितना आ रहा है, देखिए, 12 by 11 into 25, इसका 300 by 11, तो value कितना देगा, उसका पाले भी हमको लगता है, यह value calculate किये थे, तो क्या था, 11 to 22 हो गया, आ ना, फिर remainder किया, 8 बचा, 18, 20, 11, 11, 7 जा, 77, तो 3, remainder बचा, तो यह वारा value आ रहा है, 27 पूर्णांग, 3 बटे 11 मिनट आ रहा है, ठीक है ना, तो इतने मिनट के बाद, मत्त हैना, 3 से इतना मिनट आगे जाएंगे, हैना, तो इनके जो घड़ी, इस घड़ी के जो मिनट और घंटे के बीच का सुई का जो gap होगा, वह 10 मिनट का होगा, हैना, लेकिन यहाँ प्लस कर दिये हैं, इसका मतलब है कि यहाँ पे मिनट वाली सुई, क्या है, घंटे वाली जो है, तीन और चार के बीच में, मिनट वाली सुई जो है, घंटे वाली सुई से 10 मिन आगे होंगी, ठीक, एक नए कोशन फिर से हम इस्क्रीम पर लिख रहे हैं, इस कोशन को देखे, जो पीछे वाला कोशन था, 3 नंबर, उसमें क्या था, थी नंबर वाला केस में क्या थ पर पर केसह करये है तो इसम हम माइनस करेंगे, तो 3, 5 जा कितना हो जाएगा 15 हो जाएगा ना माइनस कंडिशन तो कंडिशन यहां पर कितना आ रहा है चार मिनिट पीछे का रहा है इसमें हम 4 को हम माइनस कर देंगे तो आप सो कैल्कुएट करना है हम लोग को 12 by 11 into 15 minus 4 ओ रहा है 11 से 11 के उब सो कैंसलों हो गया है तो यहां पर क्या रहा है 12 मीनिट आ गया देख़ी कितना असान पर जल्डी आ गया मजा आ गया होगा तैसे आप समझ गया तो कोशन को सॉल करना है तो आपको डर नहीं बनेगा और कभी ऐसा फिल नहीं होगा कि हम उस टॉपी को हम नहीं देख पाई एक्जाम के समय, कोई जरू नहीं नहीं कर लिजे अगर किसी भी चीज को अगर अच्छी तरह से समझ चूके रहेंगे ना तो एक्जाम में आपके डर बिल्कुल नहीं अच्छी तրह से समझ चुके हैं, बस उस शिज़ को आप रिविजन करने की जोरत है। इसमे आपको डर लगता है। हर एक चिज़ को रिविजन करने क्या हो सकता है हएक जास्ट पाले नहीं है। इसमें आपको डर है, confusion है, उस चीज़ को आप देक सकते हैं। लेकिन रिजनिंग और मैक में क्या होता है, confusion नाम का चीज होना ही नहीं चाहिए, मेरे नुसार, क्योंकि मैं जब कलास लेता हूँ, तो कोसिस करता हूँ कि पूरा का पूरा confusion क्या है, अपने candidate का हम solve कर दूँ, ताकि एक्जाम में वो बिल्कुल क्या है, और सही तरीके से attempt करें, और समय का भी बचत करें,